तो दोस्तों फाइनली एक बार फिर से बॉक्स ओफिस पर वापसी होने वाली है भाईया बजरंगी भाई जान की तो दोस्तों क्या है ये रिपोर्ट चलिए मैं आपको बताता हूँ हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ नरेंदर और मैं आपके लिए देख रहा हूँ और एक खास रिपोर्ट जो कजड़ी विया इंडियन फिल्म इंडश्री के सदी के रियल मेगा स्टार यानि कि दबंग खान सल्मान खान की आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानि कि भाईया बजरंगी भाईजान टू से तो दोस्तों बजरंगी भाईजान को लेकर खबरों का बाजार तो काफी दिनों से गरम था कि भाई इस फिल्म का सीक्वल बहुत जल्दी ही सिनेमा घरों में आने वाला है यह इस फिल्म को लेकर चर्चाओं का बाजार तो काफी दिनों से गरम हो गया था लेकिन इस फिल्म को लेकर कोई ओफिशली जानकारी हम लोगों के सामने नहीं आ रही थी लेकिन भीया फाइनली अब खुद इस फिल्म को लेकर सलमान खान ने अपनी मन की बात सब के सामने रख दी है कि भाई हाँ बिदरंगी भाई जान टू बहुत जल्दी ही फ्लोर पड जाने वाली है यानि कि भीया कल ट्रिपल रर का जब इवेंट हुआ था मुंबई में तो भीया उसी इवेंट के दोरान ये घोशना खुद बॉलिवूड के दवंग खान ने अपने दीवानों के सामने कर दिया है कि भाई वो बहुत जल्दी ही बजरंगी भाई जान टू क काम शुरू करने वाले है यानि कि भीया जब कल ट्रिपल रर का इवेंट हो रहा था मुंबई में और उस इवेंट को होस्ट कर रहे थे करन जोहर तो भाई करन जोहर ने खुद सल्मान खान से ये सवाल पूछा कि क्या हम ये बात ऑफिशली मान ले कि आप बजरंगी भाई बजरंगी भाईजान को एक बार फिट से बॉक्स ओपिस पर वापिस लाने वाले हैं तो भीया इस सवाल के जवाब में खुद सल्मान खान ने ये बात करन जोहर को कह दी कि हा करन ये फिल्म एक बार फिट से बॉक्स ओपिस पर वापिस आने वाली है यानि कि बजरंगी भ उन्होंने सल्मान खान से मिटिंग भी की थी और भाई जब उन्होंने अपना प्लॉट सुनाया था सल्मान खान को तो सल्मान खान को वो प्लॉट काफी पसंद आया था और उसी वक्त से ये खबरों को बज़ार इस बात को लेकर गरम हो गया था पर हुआ था यानि जब बजरंगी भाई जान की इंट्रिवी थी बॉक्स ओपीस पर तो भाई उस फिल्म ने 922 करोड 12 लाख रुपे का बिजनस सल्मान खान के लिए कर दिखाना था है यानि बेसल्मान खान ने खुद ये बात मानी है कि भाई बजरंगी भाई जान जो है वो उनके लाइफ की सबसे बड़ी फिल्म है और वो इस फिल्म को एक बार फिर से बॉक्स ओपीस पर लेकर आने वाले है तो दोस्तों इस फिल्म की घोषना तो एसेस राजा मौली के सामने खुद सल्मान खान ने कर दी है तो अब देखने वाली बात ये है कि क्या एसेस राजा मौली अपने पिता के दोरा लिखी गई इस फिल्म ने इस फिल्म को करने से इंकार कर दिया था भाई जब ये फिल्म सिनेमा घर में आई तो इस फिल्म को देखने एक बात एसेस राजा मौली को भी इस बात को लेकर काफी दुख भुआ था कि वो इस फिल्म को क्यों नहीं बनाएं और भाई अब जब इस फिल्म का सिक्वल आने वाला है तो हम तो ये कह सकते हैं कि हो सकता है कि ऐसे राजामौली इस फिल्म को बनाने के लिए तैयार भी हो जाएं तो दोस्तो आप अपने कमेड़ी के मादम से मिल दिर मताईगा कि आपको सल्मान खान की आने वाली स्विल्म यानि की बजरंगी भाईजान 2 का कितनी बेतावी से इंतिजार है तो बॉली उट से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जाने के लिए हमारे चैनल वार इंजेक्शन को लाइक स्प्राइब करना ना भूलीगा और हमारे अपडेट्स को जाने के लिए बैला एकिन कोच ज़र दवाईगा